हे एवरिवान, वेलकम टू आर यूट्यूब चैनल एक्जाम टॉपर तो गाईज आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सभी राज्यों के मेले और उत्सब जो की काफी important टॉपिक है और देखे इस टॉपिक से related कोशन आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं और वही कोशन मैं आपे कराऊंगी जो पूछे गए हैं और जिनके आने के चांसिस हैं तो टॉप 30 कोशन मैं इस वीडियो में लेकर आई हूँ तो लास्त तक आप लोग वीडियो देखे यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजे शेयर करिए चैनल को सब्सक्राइब कीजे जो भी न्यू है और यदि आप लोग इस वीडियो का पीडियो पाना चाते हैं तो हमारा टेलिग्राम चैनल जोइन कीजे जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है चलिए देखते हैं फर्स्ट कोशन देखें पहला कोशन ही काफी important है छट पर्व किस राज्य में मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है बिहार में याद रखेगा बिहार राज्य में छट पर्व मनाया जाता है अच्छे ये छट पर्व जो है ये क्या है तो छट पर्व में सूरे की पूजा की जाती है और इसम निर्जला वरत रखा जाता है और ये क्यों मनाया जाता है तो देखे सर्व कामना पूर्ती के लिए छट पर्व मनाया जाता है याद रखेगा बिहार राजे में बिहार की राजदानी पटना नेक्स्ट कोशन है दुर्गा पूजा किस राजे में मनाया जाता है बहुत ही फे पस्चिम बंगाल की राजधानी अच्छा ये जो दुर्गा पूजा है ये क्यों मनाया जाता है तो दुर्गा की जो दुर्गा देवी थी उनकी बुराई के प्रतीक राक्षस महिसासुर पर विजय के रूप में जो है ये मनाया जाता है जब उन्होंने महिसासुर को मारा थ तो फिर विजय हुई थी माता दुर्गा की तब जो है उनी की विजय के रूप में ये मनाया जाता है दुर्गा पूजा और ये देखे पश्चिप बंगाल के अलावा असम, बिहार, जारखन, मडीपुर, ओडिशा, त्रिपुरा, वेस्ट बेंगॉल और देखे अगर में मन मनाया जाता है और अधर कंट्री देखे नेपाल और बांगला देश में भी दुर्गा पूजा मनाया जाता है याद रखेगा नेक्स्ट कोशन है पुसकर मेला किस राज्य से संबंदित है देखे कोशन का लेवल देखकर समझ गए होंगे कितने इंपोर्टेंट है ये भी बहुत फेमोस और बहुत ही इंपोर्टिन कोशन है पुसकर मेला किस राज्य से संबंदित है तो ये संबंदित है राजस्तान से और ये कम मनाया जाता है तो ये कार्तिक पूर्णिमा को मनाया जाता है और इसको पुसकर उंट मेला भी कहा जाता है याद रखेगा कोशन है हाथी उच्छव किस राजी से संबंदित है तो हाथी उच्छव संबंदित है राजस्थान से याद रखेगा ऑप्शन नमबर डी राजस्थान के जैपुर में हाथी उच्छव मनाया जाता है जैपुर जो की राजस्थान की रास्थानी है नेक्स्ट कोशन है उट म मिला है ना अभी मैंने आपको बताया पुसकर उट मिला तो ये राजस्तान राज्य में आयोजित किया जाता है ओप्शन नमबर बी चलिए नेक्स्ट कोशन देखते हैं एसिया का सबसे बड़ा मेला कौन से राज्य में लगता है वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोशन स्क्रीन ले लिजेगा तो ये बिहार राज्य में लगता है एसिया का सबसे बड़ा मेला बिहार के सौनपुर में जो कि एक पसू मेला है ठीक है एक बहुत बड़ा पसू मेला है जो बिहार के सौनपुर में लगता है और ये जो है कार्तिक पूर्णिमा से पूरा एक महीने तक कंसमेला कहां आयोजित किया जाता है? तो ये आयोजित किया जाता है मतुरा में option number भी हो जाएगा correct answer देखे जो कंसमेला है ये कार्तिक महीने की सुकल पक्ष के दसवे दिन जो है मनाया जाता है और ये क्यों बनाया जाता है? तो देखे जब क्रिश्न ने कंस का वद किया था तो ये उसी के उपलक्ष में मनाया जाता है और मतुरा को पूरा वैसे ही सजाया जाता है परमपारिक परीधान पहने जाते हैं और मतलब मन्च पे जो है कारेक्रम किया जाता है जब कृष्ण ने कंस का वध किया था याद रखेगा पूरा मंचन किया जाता है इस प्रोग्रा कोशन देखते हैं ओडम किस राजे का प्रमुक्तियोहार है तो देखे जो ओडम है ना ये केरल का प्रमुक्तियोहार है option number D याद रखेगा केरल का राष्ट्रे पर वह भी है ये ये भी आपको याद रखना है और ये क्यूं मनाया जाता है तो राजा महाबली का स्वागत करने के लिए ये जो है सितंबर माह में आयोजित किया जाता है ओणम याद रखेगा राजा महाबली के स्वागत के उपलक्ष में अब देखेगा कौन सा त्योहार क्यूं मनाया जाता है किस राजे में मनाया जाता है मैं पूरा explanation देकर आपको समझा रही हूँ तो वीडियो को like जरूर करते जाएगा यदि अच्छी लग रही है और share भी कीजे next step पॉंगल की सराज्य का प्रमुक्तियोहार है तो देखे जो पॉंगल है ना ये तमिल नाडू का प्रमुक्तियोहार है यानि की option number C तो ये जो पॉंगल है ना ये जो है प्रती वर्स 14 या 15 जनवरी को मनाया जाता है और देखे तमिल नाडू यानि भारत के अलावा स्री लंका, मलेशिया, मौरिसस, अमेरिका, कनाडा और सिंगपॉर में भी ये मनाया जाता है जहां पर तमिल लोग रहते हैं, बड़े ही धूमदाम से पॉंगल मनाया जाता है नेक्स्ट कोशन देखते हैं, सेंट थोमस पर्व किस राज्य में मनाया जाता है तो ये भी तमिल नाडू में ही मनाया जाता है और तमिल नाडू की राजधानी चैन नहीं याद रखेगा नेक्स्ट है, डांडिया और गर्भा किस राज्य के प्रमुकुचब है तो देखे, बहुत ही फेमस है और ये कोशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है तो गुजरात यहां पर करेक्ट हो जाएगा डांडिया एक डांस फॉर्म का नाम है डांडिया और गर्भा तो गुजरात यहां पर राइट आंसर हो जाएगा गुजरात की राजधानी गांधी नगर नेक्स्ट देखते हैं सुरज कुंड मेला किस राज में आयोजित किया जाता है सुरज कुंड मेला हर्याणा में आयोजित किया जाता है हर्याणा के फरीदाबाद में और ये एक हस्त सिल्प मेला है याद रखेगा कर्मा पर्व किस राज में आयोजित किया जाता है तो देखे जो कर्मापर्व है ना ये बिहार में आयोजित किया जाता है option number A देखे बिहार में भादों मास यानि कि सिप्टमबर में सेप्टमबर में एकादसी के दिन जो है ये आयोजित किया जाता है और बिहार के अलावा जारखन, ओडिशा, पस्चिम मंगाल और छतीस गड़ में भी ये मनाया जाता है कर्मापर्व नेक्स्ट कोशन है लोसांग उच्छव किस राज में आयोजित किया जाता है तो ये किया जाता है सिक्किम में और सिक्किम की राजधानी क्या है गंगटोक और ये जो लोसांग उच्छव है न ये चार दिन तक चलता है याद रखेगा चार दिन का ये एक उच्छव है और ये क्यों मनाया जाता है तो देखे जब सिक्किम में किसान अपनी फसल काट लेते हैं तब उसी का जशन मनाया जाता है लोसांग उच्छव को द्वारा याद रखेगा नेक्स्ट है काल चक्र उत्सव किस धर्म के लोग मनाते हैं very very important question तो बौध धर्म के लोग मनाते हैं काल चक्र उत्सव और बौध धर्म के जो बजरयान संप्रदाय के दर्सन से संबंधित ये एक सब्द है काल चक्र याद रखेगा बौध धर्म के बजरयान संप्र अदाय के दर्सन से संबंदित है ये एक सब्द काल चक्र जो की काल चक्र उच्छ बौध धर्म के लोग मनाते हैं नेक्स्ट कोशन है साधा गावा किस धर्म का प्रमुक्तियोहार है तो ये भी देखे बौध धर्म का एक प्रमुक्तियोहार है और एक चीज हां मेरे को याद गई कल एक्शली जो कल क्यापिटल वाली जो वीडियो मैंने डाली थी यूट्यूब पर तो उसमें एक मिस्टेक वो मतलब फ्लो फ्लो में हो गई है I think मैंने पस्चिम बंगाल की राजधानी आपको कोलकाता न बता के कुछ और बता दी है मतलब वो flow में मतलब by mistake मेरे दिमाग से slipped हो गया और वो गलती से मैं बता दी हूँ so sorry उसके लिए पश्चिम बंगाल की राजधानी कॉलकाता है याद रखेगा चलिए रंगोली भी हूँ किस राजे में आयोजित किया जाता है बहुत important question है ये वाला तो ये असम में आयोजित किया जाता है याद रखेगा रंगोली भी हूँ और इसको देखे रंगोली भी हूँ के अलावा बोहाग भी हूँ हत भी हूँ के नाम से भी जाना जाता है अच्छा ये भी हूँ मनाया क्यों जाता है तो असमी नववर्स की शुरुवात का प्रती किसको माना जाता है रंगोली बीहु को यानि कि रंगोली बीहु तम मनाया जाता है जब असमी नवर्स की शुरुवात हो जाती है और ये देखे उत्तर पूर्वी राज्यों में भी मनाया जाता है इक पूरी में निकाली जाती है जो की और एक और चीज पूरी में मैंने आपको बताया जगननात पूरी जिसको कहा जाता है और जगनात पुरी को धर्ती का बैकुंड भी कहा जाता है ये भी आपने याद रखना है उडिशा की राजधानी भूवनेश्वर है नेक्स्ट कोशन है वैसाखी किस राज्य में मनाया जाने वाला प्रमुक्तियोहार है तो करेक्ट आंसर है पंजाब यानि की ओप्शन परे वैसाखी देखे इस दिन जो सूर्य है वो मेस रासी में प्रवेश करता है ओके जो की पंजाब में मनाया जाने वाला एक प्रमुक्तियोहार है और ये जो वैसाखी का त्योहार है ये न केवल सिखों के लिए बलकि हिंदूों का भी एक प्रमुक्तियोहार है याद देवी धुरा मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है तो हिमाचल पुर्देश में उत्राखंड में आयोजित किया जाता है देवी धुरा मेला और ये जो देवी धुरा मेला है ये रक्षा बंदन के अवसर पर आयोजित किया जाता है और इसमें होता क्या है तो पत्थर मेला किस राज में आयोजित किया जाता है तो मिंजर मेला हिमाचल प्रदेश में आयोजित किया जाता है अच्छे ये क्यूं मनाया जाता है तो देखे चंबा के राजा की विजय के उपलक्ष में जो है चंबा घाटी में ये मेला मनाया जाता था वहां के जो लोग थे उन्हो अभी से देखे ये मिंजर मेला मनाया जाता है हिमाचल प्रदेश में हिमाचल प्रदेश की चमबा घाटी से इसकी सुरुवात हुई थी मनाने की याद रखेगा Next कोशन है कराची पूजा त्योहार किस राज़े में मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है त्रिपुरा में option number 2 त्रिपुरा के अलावा वेस्ट बेंगौल असम में भी ये मनाया जाता है और ये देखे इन राज्यों का वर्स का सबसे बड़ा उत्सव होता है और ये बंगाली हिंदूों और असमी हिंदूों का बहुत बड़ा त्योहार है याद रखेगा नेक्स्ट कोशन है जेस्ट अस्टमी किस राज्य का प्रमुख त्योहार है देखे जेस्ट अस्टमी की यहाँ पर बात की जा रही है तो ये किस राज्य का प्रमुख त्योहार है ये आपको बताना है देखे जम्मू कस्मीर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा टाइपिंग मिस् याद रखेगा स्क्रीन शॉट ले लेना चलिए नेक्स्ट देखते हैं नवरोज त्योहार और पपेटी उच्छब ध्यान रखेगा नवरोज त्योहार और पपेटी उच्छब किस धर्म का त्योहार है तो ये है पार्सी धर्म का त्योहार याद रखेगा नवरोज त्योहा तो नवरोज जो है ये पार्सी लोगों के नववर्स की सुरुवात होती है नवरोज त्योहार के द्वारा और देखे जो पपेटी उच्छव है इसमें जो लोग है वो परमपरागत वस्त्र पहनते हैं यानि कि जो इनकी पार्सी लोगों की जो अपनी वेश भूचा है वो ये मनाया जाता है आंध्रप्रदेश में ओप्शन नमबर ए और आंध्रप्रदेश एक ऐसा राज्य है जिसकी तीन दासधानिया है विसाखा पत्नम अमरावती और कुर्नूल नेक्स्ट कोशन है उत्राखंड में कुम्भ मेले का आयोजन की सिस्थान पर किया जाता है ये तो सबसे इंपोर्टिन कोशन है याद रखेगा तो कहां पर किया जाता है उत्राखंड में कुम्भ मेले का आयोजन हरी द्वार में किया जाता है याद रखेगा कुम्भ मेला क्या है तो हिंदू धर्म का बहुत ही महत्वपून एक पर्व है जिसमें देखे करोडो सुरत द्वार में कुमभ मेला लगता है तो याद रखेगा ओप्शन नमबर सी नेकस्ट कोशन है मद्धे प्रदेश में कुम्ब मेले का जो आयोजन है वो कहां किया जाता है तो उजेन में किया जाता है option number C next and last question उत्तर प्रदेश में कुम्ब मेले का आयोजन कहां किया जाता है तो प्रयाग राज में किया जाता है याद रखेगा एक चीज आपको मेरे को यहां पर बतानी है जो बहुत important है मैंने आपको बताया कि जो कुम्ब का आयोजन है वो प्रतेक 12 वर्सों में किया जाता है लेकिन प्रयाग राजे कैसी जगा है जहाँ पर कुम्ब जो है प्रतेक 12 वर्स में 2 बार आयोजित किया जाता है यानि कि कुम्ब का अंत्राल 6 वर्ष का होता है यहाँ पर जिसको अर्ध कुम्ब कहा जाता है ज्याद रखेगा सभी लोग बहुत important question है screenshot ले लीजेगा So thanks for watching to all of you यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो like कीजे सभी लोग share करिए ज्यादा से ज्यादा subscribe कीजे जो लोग भी new है Sorry और comment करके मुझे बताईए आपको question कैसे लगे पढ़ाया हुआ कैसा लगा लेकिन इतना मैं आपको कह सकती हूँ कि सबसे अलग मैंने आपको पढ़ाया है सबसे unique आपको मैंने बताई है यहाँ पर information सभी मेलाज और त्योहाज के बारे में ओके तो ऐसा मुझे नहीं लगता किसी ने आपको पढ़ाया होगा ज़्यादा से ज़्यादा share कीजे इस वीडियो को like कीजे चैनल को subscribe कीजे और यदि आपको pdf चाहिए तो हमारा टेलिग्राम चैनल जॉइन कीजे जिसकी लिंक आपको description में दी हुई है और next वीडियो किस topic पर चाहिए topic मुझे suggest कीजे next class में मिलती हूँ तब तक के लिए take care bye thank you